नमस्कार, पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है प्रिय भक्तगण, आज मैं आपको एक कथा का श्रवन करा रही हूँ जो सुन्ने मात्र से आपके जीवन में सुख, समपत्ती और धन की वर्षा होगी तो चलिए कथा को प्रारंब करते हैं श्रोताओं, एक जंगल में एक तोता और मैना प्रेम पूर्वक आपस में मिलकर रहा करते थे, उनमें बहुत प्रेम था एक दिन किसी विवाद के कारण तोता और मैना के बीच जगड़ा हो गया तोता ने कहा कि इस संसार में सबसे बड़ा पापी और विश्वास घाती स्त्री है मेना ने जवाब दिया कि इस संसार में सबसे ज्यादा पापी और विश्वास घाती पुरुश होते हैं जब वे दोनों आपस में लड़ते रहे और अपने विवाद का निदान के लिए वे भगवान शिव के पास गए और अपनी बात बताई, शिव जी ने तोते से कहा, तुम कैसे कह सकते हो कि संसार में इस त्री पुरुशों की अपेक्षा ज्यादा पापी और विश्वास घात कथा को पूरा सुनने से मन चाहा फल की प्राप्ती होगी, इसलिए इस कथा को पूरा सुने, आप शिव भक्त हैं तो भोले नात का अनादर ना करें, तोता बोला, प्रभु, मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूं, जिससे हम सबको ये साबित होगा कि स्त्री पुरुश चुकि अपेक्षा, ज्यादा पापी और विश्वास घाती होती है, फिर भगवान शिव बोले, ठीक है, तुम कहानी सुनाओं, श्रोताओं, तब तक माता पार्वती आ जाती है, और कहती है, मुझे भी यह कहानी सुननी है, मैं भी सुनना चाहती हूं, तब भगवान और माता पार्वती के सामने कहानी सुनाने लगता है, एक राज्य में अग्रसेन नाम का राजा राज्य करता था, उसके पास चार बेटे थे, जो सभी बहुत ही बहादूर और प्रतापी थे, लेकिन सबसे बड़ा बेटा जिसका नाम चंद्रसेन था, वह ना केवल प्रता प्रत्री को सुन्दर नहीं मानती थी, एक दिन राजा अग्रसेन ने अपने बेटे चंद्रसेन को उसकी किसी बात पर नाराज हो करके राज्य से निकाल देने का आदेश दिया, राजा का यह आदेश सुनकर के सभी इस बात से चिंतित हो गए, फिर चंद्रसेन अपने महल में गया और उदास हो गया उधर चंद्रसेन को उदास देखकर उसकी पत्नी ने पूछा प्राणनाथ आप उदास क्यूं है आप इतना मुर्जाया हुआ क्यूं है राजकुमार होकर भी आप इस तरह चिंतित क्यूं है तब चंद्रसेन सोचने लगा कि मैंने बहुत बुरा क किया है और अपनी सारी बात अपनी पत्नी को बता दी उसी समय उसकी पत्नी मूशित हो जाती है फिर दासियों ने चंद्रप्रभा पर गुलाब का पानी का छिड़काव किया तब जाकर वो होश में आ गई अब होश में आकर चंद्रप्रभा ने अपने पती राजकुमार चंद्रसेन से कहा आप मुझ दासी को छोड़कर परदेश चले जाएंगे तो मैं आपके बिना कैसे जी पाऊंगी मैं भी आपके साथ ही चलूंगी तब राजकुमार चंद्रसेन कहता है तुम मेरे साथ कैसे चल सकती हो क्योंकि दूसरे राज्य में अनेक प्रकार के संकट होते हैं और तुम नर्म नाजुक महलों में रहने वाली महलों के बिना ये कश्ट कैसे बरदाश्ट कर पाऊगी फिर तो राजकुमार चंद्रसेन की बात को सुनकर रानी चंद्रप्रभा कहती है प्रीतम जि इस सुख बिना आपके जंगल के दुखों से भी अधिक डरावने लगेंगे इसलिए मैं भी आपके साथ चलूंगी अब तोता कहता है प्रभु रानी चंद्रप्रभा की आँखों में आशु देखकर चंद्रसेन ने मन में सोचा के वो मेरे बिना नहीं रह सकती इसलिए को सोचते हुए राजकुमार चंद्रसेन अपनी पत्नी से कहते है तुम उदास नहीं होना हम तुम्हें साथ लेकर जाएंगे इस बात से चंद्रप्रभा खुश हो जाती है और अपने पती के साथ जाने की तयारी करने लगती है अगली सुभह वो राज्य से बाहर निकल कर एक जंगल में पहुँचते हैं चलते चलते ठक जाते हैं और फिर उन्होंने एक बरगत के व्रिक्ष के नीचे विश्राम करने का निर्नय लेते हैं वे बहुत ठके हुए थे ठंडी हवा के जोंकों में उन्हें नींद तुरंत आ गई परंतु कुछ देर बाद वहीं पर ए असते ही रानी तडपने लगी और चंद्रसेन की आँख खुल गई तो रानी को तडपता हुआ देखकर और सांप को जाता हुआ देखकर चंद्रसेन बेचैन हो गए फिर कुछ देर बाद रानी की मृत्यू हो गई इस प्रकार मृतक रानी को देखकर चंद्रसेन उचे पर में रुदन विलाप करने लगे उसका रोना धोना सुनकर जंगल के जीव जनतु उसे खाने के लिए वहां आ गए फिर चंद्रसेन ने मन में सोचा अब जीवन संगिनी ही मर गई है तो मैं अब जीकर क्या करूंगा और इसी जंगल में अपने प्राण त्याग दूंगा ऐ पर वह राणी की लाश के पास से उच जाता है और जंगल से लकडियां इकठी करने लगता है और रोकर कहता है कि मैं भी राणी की चिता में जलकर मर जाओंगा बस उस समय स्वर्ख से एक देवदूत आता है और राजकुमार को रोते हुए देख कर उसके में दया आती है व तुम क्यूं रो रहे हो? आखिरकार तुम्हारा दुख क्या है? तो राजकुमार चंद्रसेन ने देवदूत से कहा, मेरे पास अपना दुख कहने की शक्ती नहीं है. मुझे चाहिए कि ये धर्ती भट जाए और मैं इसमें समा जाओं। फिर देवदूत ने कहा, तुम मुझे अपना हाल बताओ। शायद मैं तुम्हारी मदद कर सकूँ। फिर चंद्रसेन ने कहा, मैं एक राजकुमार हूँ और राजा अग्रसेन के बीटा हूँ। मेरे पिता ने मुझे राज्य छोडने के लिए कहा था, इसलिए मेरी पत्नी और मैं इस जंगल में चलते-चलते यहां आ गए। जहां आकर मेरी पत्नी को सांप ने काट लिया है और उसकी मृत्यू हो गई है। और मैं लकडियां इकठा कर रहा हूँ, ताकि मैं अपनी पत्नी के साथ ही जलकर अपने आपको भी अग्नी के हवाले कर सकूँ। तब तोता कहता है, हे प्रभु, आगे सुने, चंद्रसेन की बातों को सुनकर, देवदूत कहते हैं, राजकुमार तु बड़ा मूर्ख है, यह संसार है, यहां इंसानों का आना-जाना लगा रहता है, इस शरीर को एक दिन, सब को त्याग देना पड़ेगा, तू भी इसे जानता है, इस संसार में कोई भी किसी के साथ नहीं आता, और नाहीं किसी के साथ जाता है, फिर भी तुम मूर्खों की तरह यह बात कर रहे हो, अगर तू जीवित रहेगा, तो बहुत सारी रानियां तुझे मिलेंगी, इसलिए मेरे कहने पर, मरने का विचार छोड़ दो, इस मानव शरीर को प्राप्त करने के लिए देवता भी बेहद इच्छुक होते हैं, तो फिर इस शरीर को क्यों नश्ट करना चाहता है? इस प्रकार, देवदूत के शब्दों को सुनकर चंद्रसेन कहता है, महराज, आपने जो कुछ कहा है, वो सत्य है, किन्तु ऐसी पतिवरता पत्नी, मुझे किसी जन्म में भी नहीं मिलेगी, इसलिए मैं इसके साथ ही मरूंगा। फिर देवदूत चंद्रसेन के विचार सुनकर, देवदूत ने जान लिया कि यह अपनी पत्नी के बिना नहीं रह सकता है। तब देवदूत ने चंद्रसेन से कहा, राजकुमार, तेरी पत्नी को जीवित करने के लिए केवल एक ही उपाय है, अब तु मेरी बात को ध्यान से सुनो, यदि तु इस उपाय को कर सकता है, तो तेरी रानी जीवित हो सकती है. फिर चंद्रसेन ने कहा, महाराज, आप जो कुछ भी कहेंगे, वो सब करने के लिए तयार हूँ, केवल मेरी पत्नी को जीवित कर देना. तब देवदूत ने कहा, तुम्हारी रानी की आयू केवल दस वर्ष थी, जिसे इसने बिता दिया. इसके बदले तेरी उम्र 70 वर्ष की है, जिसमें से 30 वर्ष बीच चुके है. तेरी जीवन काल में 40 वर्ष अब भी बाकी है, यानि तुझे 40 साल और जीने का अवसर है. यदि तु अपनी पत्नी को आधा, अपने जीवन का समर्पन कर देता है, तो तुम दोनों की आयू समान हो जाएगी, अगर तुम यह मान लो, तो रानी जल्द ही ठीक हो जाएगी इस तरहे देवदूत की बात सुनकर, राजकुमार चंद्रसेन ने कहा, मुझे मान्य है, फिर देवदूत ने चंद्रसेन के हाथ में पानी दिया, और बीस वर्षों तक रानी के पैरों पर पानी डालने का संकल्प लिया अब जैसे ही चंद्रसेन ने संकल्प किया, कि वो जल को रानी के पैरों पर डालेगा, देवदूत ने कह दिया, पानी को पैरों पर डालने से पहले, मेरे एक बात को ध्यान से समझ लो, इसमें एक गुप्त रहस्य भी है अभी तो तुझे रानी की आवश्शक्ता है, तुम पानी डाल कर उसको बचा सकते हो, लेकिन भविश्य में अगर रानी की आवश्शक्ता नहीं पड़ती है, तो तुम अपने संकल्प को वापस ले सकते हो, और जब वो संकल्प वापस लेते हो, तो तुम्हारी रानी को तो रन्त ही मौत हो जाएगी. परन्तु एक बात हमेशा याद रखना, इस संकल्प को कभी वापस ना लेने की बात, रानी से कहना मत, वरना तुम अपने संकल्प को वापस नहीं ला सकोगे. हमेशा याद रखना, जीवन में कुछ बातें हमेशा छिपा कर रखनी चाहिए. क्योंकि कभी कभी यह बातें काम आ सकती हैं. फिर तो ऐसा कहकर, और उस रानी के सामने आकर, वो देवदूद जो थे, अंतरध्यान में चले गए, तब चंद्रसेन रानी से कहता है, आप सो गई थी, मैंने आपको नहीं जगाया. फिर चंद्रसेन कहने लगा, तुम बहुत ठकी हुई थी, इसलिए मैंने तुम्हें नहीं जगाया. इस प्रकार राजकुमार चंद्रसेन ने अपनी रानी से सारी बाते छिपा दी, कि सर्प ने तुम्हें काट लिया था, और तुम मर गई थी. मैंने तुम्हें फिर जीवित कैसे किया है, ये सब राजकुमार ने अपनी पत्नी से छिपा लिया. फिर तोता बोला, प्रभु, फिर वो दोनों आगे बढ़ गए, कई दिनों बाद उन्होंने एक बहुत ही सुन्दर स्थान देखा. वहाँ पर एक फकीर की कुटिया थी, जब वे वहाँ पहुँचे, तो उन्होंने देखा कि एक सुन्दर युवक फकीर हुका पी रहा था, वे दोनों बहुत ही ठके हुए थे, इसलिए वे फकीर के पास बैठ गए। उस समय राजकुमार ने रानी से कहा, रानी, हमें प्यास लगी है, हम कुएं पर जाकर पानी पी आते हैं, अगर तुम भी प्यासी हो तो, तुम्हारे लिए भी पानी ले आते हैं। तब राजकुमार की बात को सुनकर रानी ने कहा, मुझे तो प्यास नहीं लगी है, आप जाए, पानी पिए, फिर वापस आए। इसके बाद रानी का जवाब सुनकर, राजकुमार चंद्रसेन एक लंबी रस्सी लेकर, कुएं की ओर जा रहे हैं। चंद्रसेन पानी पीने पहुँचे तो, राजकुमारी चंद्रप्रभा उस फकीर की ओर देख रही है। चंद्रप्रभा फकीर की सुन्दर्ता को देख कर, उस पर मोहित हो गई। अर्थात, वह उसको दिल दे बैठी थी, अब वह फकीर से कह रही है। फकीर साहब, आप यहां बहुत खुशी से रहते हैं। फकीर ने कहा, तुम भी मेरे साथ रह सकती हो, लेकिन तुम्हारे पती भी साथ में है, तो कैसे तुमको रख सकते हैं। इसके बाद राजकुमारी चंद्रप्रभा ने फकीर के सामने, अपनी प्रेम लीला प्रकट की, तो फकीर ने कहा, मैं एक उपाए बताता हूँ, तुम अपने पती को जिस कुए में पानी पीने गया है, तुम उसी कुए में धकेल देना। फिर जो होगा, हम देख लेंगे। फिर तो फकीर की बात सुन करके, चंद्रप्रभा ने कहा, ठीक है, मैं ऐसा ही करूंगी। अब इतनी ही देर में, राजकुमार चंद्रसेन पानी पीकर रानी के पास आया, तो रानी कहने लगी, मुझे भी अब प्यास लग रही है, कुए पर वापस चल करके, मुझे भी पानी पिलाओ। तो राजकुमार चंद्रसेन बोला, मैंने तुमसे पहले ही पूछा था, और तुमने मना कर दिया था। फैर, अगर तुमको प्यास लगी है, तो मैं अभी पानी लेकर आता हूँ। तब चंद्रसेन पानी लेने चला, तो रानी भी उसके साथ चल दी, और कहने लगी, मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। बेचारा चंद्रसेन तो उसके प्रेम में पागल था। उसको क्या मालूम था, कि यह मेरे प्रान लेने के लिए, मेरे साथ आ रही है। श्रोताओं, वास्तव में विद्वान सच कहते हैं, कि स्त्रियों के चरित्र को देवता भी नहीं जान सकते, मानव क्या चीज होता है। उनके जाल में अच्छे बुद्धिमान भी भंज जाते हैं, जब राजकुमार चंद्रसेन कुए पर जाकर पानी भरने के लिए जुखता है, राणी उसको धका देकर कुए में गिरा देती है, और खुद फकीर के पास चली जाती है। फकीर राणी को अपने साथ ले जाकर एक राज्य में बस जाता है। वहां दोनों खुशी से रहने लगते हैं। फकीर ने फिर राणी को ऐसा नाचना और गाना सिखाया कि वो नृत्यांगना के रूप में मशहूर हो गई। धीरे धीरे वो राजकुमारी पुरे नगर में पसिध हो गई। इस तरह राणी के नृत्य और गीत के कारण वो फकीर के पास लाखों रूपे बन गए। तब सायोग से एक जनजीर जो कुए में लटकी थी उसे पकड़ लिया था। चंद्रसेन ने उसको पकड़ा और कुए में लटकता रहा। इश्वर को याद करते हुए वो सोचने लगा क्या यही मेरे प्यार की सजा है। और कुछ समय बाद बंजारों का एक काफिला वहां आया। काफिले में से एक बंजारा डोल लेकर कुए का पानी भरने लगा। जब उसने पानी में डोल डाला तब चंद्रसेन ने उसका डोल हाथ से पकड़ लिया। बंजारा ये देखकर चौक गया और पूछा तुम कौन हो। राजकुमार चंद्रसेन ने कहा भाई मैं आफत का मारा हुआ हूँ। मुझे यहां से निकालो और मेरी जान बचाओ। मैं सारी जिन्दगी आपके उपकार को नहीं भूलूंगा। और ऐसा कह करके राजकुमार बंजारे से प्रार्थना करने लगा। फिर तो राजकुमार चंद्रसेन के दुख को देख करके उस बंजारे को उस पर गया आ गई और उसने चंद्रसेन को कुएं से बाहर निकाल लिया और फिर पूछा ये भाई तुम कौन हो तुम इस कुएं में कैसे गिरे तुम मुझे अपना हाल बताओ तक चंद्रसेन ने कहा भाई मैं अपना हाल आपसे कैसे कहूं जो मुश्किले मेरे साथ हुई है भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा हो फिर चंद्रसेन ने कहा यदि तुम मुझे से जानना ही चाहते हो तो मैं आपको अपनी कहानी सुनाता हूँ मैं एक राजकुमार हूँ, मेरे पिता ने मुझे राज्य से निकाल दिया था इसलिए मैं अपनी प्रिय पत्नी के साथ एक जंगल में पहांच गया, मेरी पत्नी और मैं एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे जंगल में एक सांप ने मेरी पतनी को काट लिया, जिससे उसकी मृत्यू हो गई मैं जब अपनी पतनी के साथ मरने जा रहा था, तब एक देवदूत ने मुझ पर दया की और मेरी आयू के बीस वर्ष मेरी पतनी को देने के बाद उसे पुनाय जीवित कर दिया फिर हम उस जंगल से आगे बढ़े, कुछ दिनों बाद हम एक स्थान पर पहुँचे, जहां एक फकीर का देरा था मुझे प्यास लगी, मैं पानी पीने गया, जब मैं वापस आया, तो मेरी पतनी ने मुझ से कहा, कि उसको भी प्यास लगी है मुझे भी पानी पिलाओ, और इसी तरह कहकर मेरी पतनी, मेरे साथ उस कुए पर आ गई, मैं कुए से पानी निकाल रहा था, तो उसने मुझे पीछे से धक्का दिया कुए में लटकी हुई एक जन्जीर मेरे हाथ में आ गई, जिससे मैं कुए में गिरने से बच गया, और फिर जब आप आए, तो मैंने आपको आवाज दी जिसके बाद आपने मुझे कुए से बाहर निकाला, अब तोता बोला, प्रभू इस प्रकार राजकुमार चंद्रसेन ने दुखी मन से सारा हाल उस बंजारे से कह दिया, और फिर अपनी व्यथा सुनकर चंद्रसेन चुप हो गए उधर बंजारे ने उसकी बात को सुना, और राणी की कर्तूत सुनकर दुखी होकर कहा, कि स्त्रियों का चरित्र भगवान भी नहीं समझ सकते, तो मनुष्य कैसे समझ सकता है ऐसा कहकर बंजारे ने चंद्रसेन को सिर पर हाथ फेरा और कहा, तुम चिंता मत करो भगवान बड़े दयालू है, वो तुम्हारी सहायता करेंगे तुम चाहू तो हमारे साथ कुछ दिन रुख सकते हो राजकुमार चंद्रसेन बंजारों के साथ रहने को सहमत हो गया फिर उनकी सहायता से वो कुछ दिनों बाद उसी राज्य में पहुँचा जहां उसकी पतनी चंद्रप्रभा और वो फकीर रह रहे थे उस राज्य को देखकर उसने बंजारे से कहा भाई मेरी इच्ष है कि कुछ दिन इस राज्य में रहते हैं तब बंजारे ने कहा आप जैसे चाहे मुझे कोई आपत्ती नहीं है फिर राजकुमार चंद्रसेन बंजारे से विदा होकर राज्य में आया और काम की तलाश में घूमने लगा कुछ दिनों बाद राजकुमार की मेहनत परिश्रम देखकर उसे एक बड़े व्यापारी ने अपने पास नौकरी पर रख लिया इस तरह राजकुमार चंद्रसेन ने उस व्यापारी के पास रहना शुरू किया और बड़ी मेहनत और प्यार से अपने कर्तवियों का निर्वाह करना शुरू किया। ये देखकर उस व्यापारी ने चंद्रसेन को बड़ा सम्मान दिया और उसे अपने यहां का मुनीम बना लिया। और इस तरीके से राजकुमार चंद्रसेन के दिन बड़ी खुशी खुशी गुज्रने लगे। अब एक दिन नगर के राजा के यहां चंद्रप्रभा के नृत्य का आयोजन हुआ। राजा ने उस शहर के सभी बड़े व्यापारी और सेठों को अपने यहां नृत्य देखने के लिए आमंत्रित किया। जब राजकुमारी चंद्रप्रभा का नृत्य होने वाला था, शहर के सभी व्यापारी और सेठ साहुकार राजा के यहां पहुँच गए। चंद्रसेन जो राणी नृत्य और गायन की प्रशनसा करता था, उसने भी सोचा कि मुझे इस नृत्य को देखना चाहिए। वो भी राजा के दरबार में सेठ के साथ यहां पहुँच गया। राणी ने अपसरा के समान दृत्य किया और उनकी सुरीली आवाज में कई सुन्दर रागों को प्रस्तत किया। उनके गाने को सुनकर महफिल के सभी लोग आश्चर्य में आ गए और बहुत सारे इनाम दिये। इसके साथ ही राजा से लेकर प्रजा तक सभी ने उनकी प्रशंसा की। राजकुमार चंद्रसेन ने अपने हाथ की अंगूठी उठाई जिसमें हीरा जड़ा हुआ था और फिर वो उसे उतार कर रानी चंद्रप्रभा को भेंट कर दी। इसके बाद रानी चंद्रप्रभा ने अंगूठी को पहचान लिया और मन ही मन में कहने लगी ये तो बहुत बड़ा आश्चर्य हो गया मेरा पती जिन्दा है और यहां पहुँँच गए हैं अब वो मुझे छोड़ेगा नहीं इसलिए मुझे कुछ ऐसा करना चाहिए जि इसने मन में सोचा अब मैं यहां के राजा को एक सुरीला गाना और नृत्य सुनाऊंगी जिससे वो खुश होकर मुझे कुछ मांगने के लिए बोलेंगे तब मैं राजा के आदेश से उन्हें मरवा दूंगी इसके बाद राजकुमारी चंद्रप्रभा ने सुरीला गाना और नृत्य सुनाया रानी की इस बसंत की बहार को सुनकर राजा बहुत खुश हुए और चंद्रप्रभा को वो बोले मैं तुम से बहुत खुश हूँ तुम मुझसे क्या मांगती हो तब राजकुमारी ने कहा अगर आप मुझसे प्रसनन है तो सबसे पहले मुझे वचन दीजिए और फिर जो कुछ मैं मांगूंगी आप मुझे वही देंगे फिर चंद्रप्रभा ने कहा इस सभा में एक चोर है कृपिया उसे फांसी की सजा दें राजा ने कहा तुम उस चोर को मेरे सामने लाओ रानी ने उसका हाथ पकड़ा और उसे राजा के सामने ले गई राजा ने अपने सैनिकों को आदेश दिया इस चोर को जलादों के पास ले जाओ और इस चोर को फांसी पर चढ़ा दो इसी बीच चंद्रसेन का सेठ भी वहाँ पहुंचा वो डर कर चंद्रसेन के पास गया और पूछा तुमने क्या चुराया इस नर्तकी का जिसके कारण वो तुम्हें मारना चाहती है चंद्रसेन ने अपने मालिक से कहा मालिक मैंने कुछ नहीं चुराया है बस आप इस राजा को केवल ये बता दो कि वो मेरी दो बाते सुन ले इससे मेरी जान बच सकेगी अब चंद्रसेन का मालिक इसे सुनकर अपने साथी व्यापारियों और साहुकारों के पास गया और सभी ने मिलकर मश्वरा किया उन्होंने कहा मित्रू या तो राजा न्याय करें या हम सभी इस शहर को छोड़ कर कहीं और चले जाएंगे और इस प्रकार सभी व्यापारी राजा के पास गए और कहने लगे राजा साहब हमारा मुनीम निर्दोश है उसे मार देने का आपका आदेश है वो कह रहा है कि वो अपनी दो बातें आपको कहना चाहता है फिर भी आपको लगे की उसने अपराद किया है तो उसे फांसी दे देना लेकिन मेरे मरने से पहले राजा केवल मेरी दो बातों को जरूर सुने फिर राजा ने व्यापारियों की बात सुनकर कहा ठीक है मुनीम को बुलाओ चंद्रसेन को राजा के सामने लाया गया और राजा ने कहा तुम जो कुछ कहना चाहते हो वो मेरे सामने कहो तब राजकुमार चंद्रसेन ने कहा महाराज मैंने क्या दोश किया है जिसके कारण आपने मेरी हत्या का आदेश दे दिया है फिर उसकी बात को सुनकर राजा ने कहा तू इस नृतकी का चोर है तो चंद्रसेन ने कहा नहीं महाराज मैं इस कुल्टा स्त्री का पती हूँ जो कुए में धकेल कर एक फकीर के साथ चली आई है राजकुमारी चंद्रप्रभा ने समझ लिया कि बात बिगड रही है मैं इसे जानती तक नहीं ये तो मेरा चोर है मैं सिर्फ इतना ही जानती हूँ फिर राजकुमार चंद्रसेन ने कहा महाराज ठीक है अगर यह मेरी पत्नी नहीं है तो वह सब कुछ जो मैंने रास्ते में छोड़ा था वह मेरी अमानत के रूप में वापस कर दे फिर चंद्रसेन राणी की ओर देखे राजकुमार ने अपनी अमानत को लोटाने की बात की तो राजकुमारी चंद्रप्रभा ने इसे स्विकार कर लिया तब चंद्रसेन ने कहा अच्छा अब तुम अपने हाथों में पानी लो हमारा न्याय इसी सभा में होगा पानी लेकर वह जमीन पर रखा और कहा वह वस्तु जो मेरे पास रास्ते में दी गई थी मैं अब वापस कर रहा हूँ रानी ने भी पानी लिया और कहा जो वस्तु इसने मुझे रास्ते में दी थी मैं अब वापस कर रही हूँ जैसे ही वह अपने हाथों का पानी छोड़ा रानी के प्रांट छूट गए ये द्रिश्य देखकर वहां के लोग हैरान रह गए तो राजा ने ये देख चिंतित ह होकर चंद्रसेन से कहा यह क्या हो गया बताओ मुझे सच्चाई तब राजकुमार चंद्रसेन ने अपनी कहानी शुरू की अपने जीवन की सब घटनाओं को खुलकर बताते हुए उसके देश निकाले जाने से लेकर अब तक के सभी घटनाओं को सुनाया राजा ने सब कुछ सुनकर चंद्रसेन को अपने गले लगा लिया और अपनी बेटी की शादी चंद्रसेन के साथ कर दी तोते ने कहा प्रभु मैंने इस कहानी को सुना है मैं स्त्रियों से घ्रिना करता हूँ और मैं ये कह सकता हूँ कि इस संसार में स्त्रियां पुर्षों से अधिक पापी और विश्वश घाती होती है अब श्रोताओं एक बार तोते ने भगवान शिव और पार्वती को एक कहानी से यह बताया कि स्त्री पुरुषों की तुलना में अधिक पापी और विश्वास घाती होती है तो इसे सुनकर सभी ने हैरानी में डाल दिया मैंना ने कहा प्रभु मुझे लगता है कि तोता सच कह रहा है स्त्री तो सभी में से केवल एक दो ही बिना नैतिक मूलियों और इमानदारी के हो सकती है परंतु पुरुषों में भी ऐसे कुछ हैं जो पापी और विश्वास घाती हो सकते हैं फिर भगवान शिव ने पूछा ठीक है तो मैंना तुम कैसे सिध करोगी यह बात मैं भी एक कहानी सुनाती हूँ जिससे स्पष्ठ होगा कि स्त्री की तुलना में पुरुष अधिक पापी और विश्वास घाती होते हैं फिर मैंना ने कहना शुरू किया प्रभू एक गाव में एक परिवार रहता था जो बहुत ही धनवान था और उस धनवान यानी सेट का बेटा एक अधभत प्रकार का व्यक्ती था सेट का बेटा इतना जुवारी था कि सेट उसके बारे में सोचते सोचते परेशान रहता था एक दिन उनका बेटा जुआ खेल रहा था उसी दिन उसके पिता का निधन हो गया फिर भी वो जुवा खेलना बंद नहीं किया लेकिन पिता की मृत्यू के बाद वो खुल के जुवा खेलने लगा और सब कुछ हार गया फिर वो अपने गाव से दूर चला गया और एक सेट के घर पहुँचा और सेट से बोला मुझे बहुत तेज प्यास लगी है मुझे एक ग्लास पानी मिलेगा तो सेट ने उस युवा से पूछा की तुम कौन हो क्या करते हो और कहां से आए हो जिसके उत्तर में उस युवा ने कहा मैं एक व्यापारी हूँ और यहां से जा रहा था तो सोचा की पानी पी कर चला जाओ तब सेट ने पूछा की तुम कौन व्यापार करते हो तब युवा कहता है व्यापार करते समय मेरा सामान समुद्र में गिर गया इसलिए यदि आप मेरी कुछ मदद कर दें तो अच्छा होगा फिर सेट ने लड़के की बात सुनी और फिर उसकी बातों के जाल में फंस गया और कहने लगा कि बेटा तुम तो ठीक हो और कुछ कमा भी लेते हो तो क्या मेरी बेटी से शादी करोगे अब तो ये बात सुनकर युवा खुश हो जाता है और शादी के लिए हां कह देता है जिसके बाद दोनों का विवाह हो जाता है प्रभू इस प्रकार सेट अपनी बेटी को धन के साथ विदा कर देते हैं उधर युवा लड़का को तो बस केवल धन के लिए विवाह करना था तो उसने वो भी कर लिया अब विवाह के बाद जब युवा सेट की लड़की को साथ लेकर जा रहे थे तो एक जंगल आ गया वहाँ पर युवा लड़का अपनी पत्नी से बोला देखो हम अभी जंगल में हैं यहां कोई चोर हमारे गेहनों को चुरा सकता है इसलिए आप अपने सभी गेहनों को मुझे दे दे ताकि हम सुरक्षित रह सके युवा की पत्नी ने अपने पती पर भरोसा किया और अपने सभी गेहनों को उन्हें सौंप दिया और क्यूं ना करी क्यूंकि वो उनके पती थे उसके बाद युवा ने अपनी पत्नी के गहनों को एक पारदर्शी बंधने में बांध लिया और फिर वे जंगल में आराम से ठहरे इस दोरान युवा के मन में लालच उत्पन हुआ और उनकी पत्नी के साथ जाने वाली एक दासी थी जिसे सेठ ने अपनी लड़की के साथ भेजा था युवा ने फिर उस दासी को मार डाला फिर उसने अपनी पत्नी को एक कुए में गिरा दिया और मन में यह विचार किया की मैं इसके साथ में सिर्फ पैसों के लिए शादी की थी मेरे पास पैसे मिल गए और उसने सोचा की वो पानी में डूब कर मर जाएगी इस तरह सोचकर वो युवा वहां से चला गया लेकिन उसकी पत्नी नहीं मरी और वो कुए से बाहर निकलने के लिए आवाज देती रही कुए के पास से एक आदमी गुजर रहा था और जब उसने किसी महिला की आवाज सुनी तो वो उसने महिला को कुएं से बाहर निकाल लिया फिर कुएं से बाहर निकलने के बाद महिला ने अपनी सारी जानकारी उस व्यक्ती को दी और उस व्यक्ती ने महिला को उसके पिता के घर पहुँचा दिया अब जब महिला पिता के घर पहुँची तो उसके पिता ने पूछा, तुम्हारे साथ क्या हुआ? महिला ने कहा, पिता जी, जंगल में कुछ चोरों ने हम पर हमला किया था, और दासी को मार दिया, मुझे कुए में धकेल दिया, और पती के बारे में कुछ पता नहीं है. बेटी की बाते सुनकर, सेच जी ने कहा, कोई बात नहीं, भगवान सब ठीक करेंगे. अब मैं ये कहती हूँ, कि प्रभू, इस दुनिया में स्त्री और पुरुष दोनों ही विश्वास घाती और पापी हो सकते हैं. अब आपके हाथ में न्याय का फैसला है. मैंने भी आपको एक कहानी सुनाई है, और तोते ने भी एक कहानी सुनाई है. अब आप ही न्याय करें. उसने अपनी पत्नी को मारा, और सारा सामान लेकर के चला गया. अब तोता और मैना की कहानी सुनकर भगवान शिव बोले, ठीक है, तोता और मैना. मैंने तुम्हारी कहानी को ध्यान से सुना है, अब मैं तुम्हारा न्याय करता हूँ सच में इस संसार में स्त्री और पुरुष के बीच ज्यादा पापी या विश्वास घाती कौन होता है, यह मेरे लिए स्पष्ट है शिव जवाब देते हैं बिना किसी शंका के, यह सत्य है कि इनसान की सोच उसके इस तर से नीचे जा सकती है और वहीं पापी और विश्वास घाती होता है, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष, इनसान को किसी भी प्रकार के पाप करने से पहले यह सोचना चाहिए कि क्या वह सही है या नहीं, पापी और विश्वास घाती होने की कोई जाती नहीं होती, वह इनसान की सोच और कृतियो का परिनाम होता है श्रोताओं वास्तव में इनसान की सोच उसके स्तर से नीचे जा सकती है और यही पापी और विश्वास घाती बना देता है इस वीडियो को बोलते समय कोई तुरूटी हो तो मैं क्षमा चाहती हूँ उमीद है आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आप शिव के सच्चे भक्त हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लायक करके कमेंट में हर हर महादेव लिख दीजिए